नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Piyush, technical panda YouTube channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कोई भी बड़े वीडियो से छोटी वीडियो क्लिप क्रॉप करें, कट करें। जैसा कि आपके पास कोई बड़ा वीडियो है, उसका कुछ पोर्शन आपको सिर्फ उसकी ही ज़रूरत है, तो ओनली उस पोर्शन को कैसे क्रॉप करें और आप छोटे साइज़ में उस वीडियो को फिर कहीं पे भी शेयर कर सकते हो। तो इसके लिए ये शेयर बताने के लिए मैंने डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बनाया है, जिस वीडियो को, जिसमें मेरे पास एक वीडियो है, उसको मैं आपको क्रॉप करके बताऊंगा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, एक फोल्डर है crop video, मैं उसे क्लिक करता हूँ, उसमें एक वीडियो है, उस वीडियो को मैं VLC player media में प्ले करता हूँ। तो मैं इसे प्ले करता हूँ, प्ले विथ VLC player. आपको यह देखेगा कि ये वीडियो प्ले हो रहा है। मैंने इसको पॉज किया है। पॉज किए बाद सपोज़ मुझे ये वीडियो को क्रॉप करना है 50 सेकंड से, तो मैं 50 सेकंड्स तक वीडियो को फॉरवर्ड करूँगा। उसके बाद मैं जाऊँगा व्यूज़ में, व्यूज़ में जाके आपको एडवांस्ड कंट्रोल्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एडवांस कंट्रोल पे क्लिक करोगे, आपको यहाँ पे दिखेंगे चार न्यू बटन्स, जो कि पहला होता है रिकॉर्डिंग स्टार्ट या स्टॉप करने के लिए, सेकंड वन है स्नैपशॉट लेने के लिए, आप वीडियो के फ़ोटोज़ ले सकते हो। उसके बाद में एक loop from point A to point B continuously, आप दो पॉइंट दोगे, एक स्टार्टिंग पॉइंट और एक एक पॉइंट एंड पॉइंट वीडियो का, उस पॉइंट्स में ये आपका लूप में चलता रहेगा। और एक लास्ट है फ्रेम बाय फ्रेम सेटिंग के लिए। तो मुझे 51 सेकेंड से कभी वीडियो स्टार्ट करना है तो मैं करूँगा क्लिक रिकॉर्ड, ये हो गया रिकॉर्ड पे क्लिक। उसके बाद में आपको वीडियो को प्ले करना है। तो मैं अभी ये वीडियो को प्ले करता हूँ। अभी आपका जब डिसाइड हो जाए कि लास्ट पॉइंट क्या है, एंड पॉइंट क्या है, तब आपको क्या करना है, उस एंड पॉइंट पे आपको स्टॉप करना है रिकॉर्डिंग। तो जैसा कि मैंने 51 सेकंड से स्टार्ट किया था, तो ये मैं करता हूँ एक मिनट 20 सेकंड पे इसको पॉज करता हूँ। पॉज हो गया, ये रिकॉर्डिंग यहाँ से डिसेबल हो गया। अभी मैं इसको वीडियो को पॉज कर देता हूँ। अभी जो crop video है, ये तो मेरा ओरिजिनल वीडियो, अभी मेरा crop video के लिए आपको जाना पड़ेगा विंडोज़ डी, आप जाइए Computer, Computer में आपको जाना है Videos. Videos में आप देखोगे कि यहाँ पे एक video है जो क्रॉप हो गया है, यहाँ पे आ रहा है, और एक ये मेरा पहले का video. तो जैसा कि आप ये video देखोगे, इस video पे जब आप प्ले करोगे, play with VLC media player, तो यहाँ पे आप देखोगे कि मैंने 51 सेकंड से 1 मिनट 20 सेकंड पे पॉज किया था। तो ये 30 सेकंड्स का जो video है ये आप यहाँ पे देख पाओगे। तो ये सेम क्वालिटी होता है क्योंकि आपने मेन video से क्रॉप किया है, कोई क्वालिटी में प्रॉब्लम नहीं आएगा। उसके बाद दूसरी चीज़ जो होती है वो ये कि आपका ओरिजिनल video जो है वो यहाँ पे ही है, ओरिजिनल video वैसा के वैसा है, और ये होता है आपका क्रॉप्ड video. तो आपके पास दोनों video, आपको ये शेयर करना है, आपको ये पसंद नहीं आता है तो सेम प्रोसेस फॉलो करें। तो आपके पास ओरिजिनल video तो आपको कोई दिक्कत नहीं जाएगी। और ये video अभी इसका साइज़ भी आप देखोगे तो इसका साइज़ भी जो होता है वो होता है कम, ये है 15.5 MB और आपका जो ओरिजिनल video है उसका साइज़ देखोगे आप 107.107 MB। तो आप इसमें डिफरेंस भी देखोगे तो ये मोबाइल्स वगैरह पे आप शेयर कर पाओगे। तो इस तरीके से आप video को क्रॉप कर सकते हो। तो उसके लिए सिर्फ आपको एडवांस्ड कंट्रोल ऑन करना है VLC player में और रिकॉर्डिंग स्टार्ट और स्टॉप पॉइंट के साथ में क्रॉप करना है। Thank you दोस्तों, ऐसे ही टेक्निकल Videos के लिए देखते रहिए हमारा चाहिए चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you very much.